नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चाय की चर्चा में। मंगलवार का दिन है आज और तारीख है 22 नवंबर। टाइम हो गया है आठ बज के छत्तीस मिनट। तो मार्केट को एक बार प्री मार्केट <coughs> एनालिसिस के तौर पे जज करने की कोशिश करते हैं। निफ्ट एस NIFTY जो दिखा रहा है वो आपको एटीन टू फोर्टी फाइव दिखा रहा है, तो लगभग ओपनिंग आपकी जो है सत्तर से अस्सी पॉइंट ये कल प्रीमियम पे चल रहा था, सेवेंटी टू एट्टी पॉइंट, तो वन फिफ्टी वन सिक्सटी ऐसे कुछ लगभग खुलना चाहिए, या वन एट्टी जो भी खुले, ठीक है। बाई पोजीशन हम लोग बना चुके हैं और उस बाई पोजीशन में क्वांटिटी और ऐड कर लेंगे अगर हमको NIFTY जो है वो 18,100 के आसपास मिलता है, 18,100 के आसपास मिलता है तो एक दो पोजीशन और ऐड करने की सोचेंगे। नहीं मिलता है तो ऑलरेडी हम पोजिशनली बाई में बैठ चुके हैं। Any closing below 17,960 is SL और स्क्रीन पे अगर 17,900 के नीचे मार्केट चला जाता है तो, और यहाँ से मैं दिसंबर एंड तक के लिए तेज़ी ही देख रहा हूँ मार्केट में, NIFTY में, ठीक है। BANKNIFTY थोड़ा सा जगह जो है, है तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, बहुत बढ़िया स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, बट उसकी एंट्री का जो प्राइस मिल रहा है ना यार, वो ठीक नहीं मिल रहा है। यही अगर BANKNIFTY आपको forty one, forty two thousand one hundred इसके आसपास मिले तो मज़ा आ जाए यार। और वही थोड़ा मुझे आ, क्या कहते हैं, दिक्कत में डाल रहा है कि भाई यहाँ से बाई करें कि ना करें, ठीक है, यहाँ से बाई करें कि ना करें, क्योंकि NIFTY का तो रिस्क अपने बिल्कुल पॉकेट के हिसाब से निकल के आ रहा है। BANKNIFTY का रिस्क जो है वो बड़ा है, उसका जो एसएल है वो है forty one thousand five hundred below any closing, ठीक है, forty one thousand five hundred below any, वो उसका एसएल है, और वहाँ से बहुत ऊपर है, ठीक है। तो उसमें हमने एंट्री अभी नहीं बनाई है और ना ही वैसा वैसे मैंने कोई टेलीग्राम पे डाला था। NIFTY का आपके लिए मैंने टेलीग्राम पे मैसेज डाल दिया था, तो हमने छः दिन बाद इंडेक्स के अंदर कोई ट्रेड इनिशिएट किया है, ठीक है, छः दिन बाद, और वही पोजिशनल बेसिस, क्योंकि इंट्राडे में मुझे लगता है कि थर्सडे तक इतने कोई खास मूवमेंट नहीं आएंगे। ये वाला थर्सडे जो निकल जाएगा 24-23 नवंबर जो भी है, उसके बाद ही आ, मार्केट में जो है अच्छा मूव आएगा, ठीक है। आप डाउ जोन्स को भी देखें, अगर देखिए तो डाउ जोन्स भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके टाइम पास ही कर रहा है, और इसका जो रीज़न है वो है जो इसका वीकली चार्ट है, बस वो लास्ट ईयर के टॉप के पास, लास्ट ईयर कह रहा हूँ, लास्ट प्रीवियस टॉप के जस्ट रेजिस्टेंस पे खड़ा हुआ है, ठीक है। एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देखेंगे जो ये वीकली चार्ट है, ये आपको टॉप दिख रहा है प्रीवियस टॉप। इससे पहले तो कभी प्रीवियस टॉप के पास जाता भी नहीं था, पहले ही सरेंडर कर देता था, उठता था सरेंडर, उठता था, इस टॉप के पास नहीं गया सरेंडर। अगर भैया यहाँ से thirty four thousand one hundred two hundred cross हो गया और क्लोजिंग देना चालू कर दिया उसने, इसने डाउ जोन्स ने, तो इसका टारगेट फिर thirty five thousand one hundred के आसपास है, ठीक है, और हज़ार पॉइंट की रैली आ जाएगी। और नीचे जाने के लिए तैयार नहीं है, बहुत छोटी सी कैंडल बनी है वीकली कैंडल लास्ट वीक की, और ये वाला भी मही वीक जो है ऐसा ही बनेगा, ठीक है। तो <clears throat> nifty हो सकता है अट्ठारह हज़ार एक सौ, एक सौ के आसपास मिले और वहाँ पे देखते हैं। थोड़ा सा मुझे ग्यारह बारह के लगभग तक मूवमेंट ऐसे ही दिख रहा है, कोई ज़्यादा खास साइडवेज टाइप ही दिख रहा है, इसलिए पोजिशनली बाई किया। इंट्राडे मत करिए। लोग मुझे स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं कि मैंने फर्स्ट दिसंबर का ले लिया है, कोई मुझे स्क्रीनशॉट भेज रहा है कि मैंने आपका जो ट्रेड दिया है उसको सेकंड दिसंबर, दिसंबर सेकंड वीकली एक्सपायरी में ले लिया है। भैया हाथ जला लोगे, मार्केट नहीं किया मूव तीन से चार दिन, क्या कर लोगे? ठीक है, क्या कर लोगे? प्रीमियम ऐसे जाएंगे, टारगेट आने पे भी प्रीमियम वापस नहीं आएंगे। तो यार कम से कम दिसंबर एंड एक्सपायरी होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। <clears throat> तब पोजिशनली आपको ट्राई करना चाहिए। इस एक्सपायरी में बचा ही क्या है, चार दिन तो बचे हैं इस एक्सपायरी में, तो थोड़ा दिमाग लगाइए, उसी हिसाब से ट्रेड कीजिए। इंट्राडे ट्रेड नहीं बन रहा है, बनता भी है तो तीस चालीस पॉइंट का बनता है। ये मैं आपको पिछले चार पाँच दिन से बता रहा हूँ। या तो आपके अंदर इतनी काबिलियत है, या काबिलियत नहीं, ग्रीड इतनी कम है आपकी, आप लेके बुक कर लो तो तो भाई फ़ायदा है। तीस चालीस, तीस चालीस पॉइंट के ट्रेड बनते हैं, वो आप ले सकते हैं, पर फिर बुक करने वाला चाहिए ना, उतने में शांति नहीं होती है, ठीक है। वो, वो आप कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, 18,180 के ऊपर अगर टिका रहा nifty तो बाय कीजिए 220, 240, 260, ये दिखेंगे आपको, पर आपको फिर बुक करना आना चाहिए, ठीक है। तो ये है दोस्तों Nifty BANKNIFTY pre market analysis, इतना ही है। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, समझ में आई हो। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.